जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा ये यूट्यूब चैनल देख रहे हैं साहब Dadda Ki Khari Khari. आज दोपहर में जब समाचार आया कि chief of the defence staff general Vipin Rawat के हेलीकॉप्टर का एक्सीडेंट हुआ है, क्रैश हुआ है और उसमें कुल चौदह भारतीय सेना के जवान सवार थे और जनरल रावत के साथ उनकी पत्नी mrs Madhulika Rawat जी भी उस हेलीकॉप्टर में सवार थी। तो हमारी मीडिया के कुछ पत्रकारों ने और कुछ और सोशल मीडिया पे हमारे जिहादी तत्वों ने एक सवाल करना शुरू किया कि जनरल की पत्नी सरकारी हेलीकॉप्टर में क्या कर रही थी, वो वहाँ किस लिए, मतलब कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कमेंट्स किए कि जनरल की पत्नी जो है वो सरकारी हेलीकॉप्टर में क्या मज़े ले रही थी, झूठे ले रही थी, मतलब she was enjoying a free ride. तो मुझे लगा कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट विषय है और इस पे आम पब्लिक को ना इसकी जानकारी नहीं है। और बात यह कि चलिए वो तो जिहादी थे या हमारे जो पत्रकार थे, एनडीटीवी के भी एक पत्रकार ने ये सवाल उछाला था, बाद में हालांकि उसको तुरंत दबा दिया गया, पर सवाल तो आया था। तो मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ, रियल स्टोरी है। 1971 के बांग्लादेश लिबरेशन वॉर में जब 16 दिसंबर को जनरल नियाजी ने अपने तिरानवे हजार सैनिकों के साथ भारतीय सेना के सामने सरेंडर किया, तो वो जो सरेंडर की बातचीत करने ना जनरल लेफ्टिनेंट जनरल जैकब्स गए थे, वो जीएचक्यू था, वो आर्मी का हेडक्वार्टर था ढाका में, वहाँ ऑफिसर्स मेस था, वहाँ पे जनरल नियाजी से बातचीत हुई है। वो उसके साथ बहुत सारी डॉक्यूमेंट्री और फिल्में बनी, आप वो यूट्यूब पे मिल जाएगी, वो देख लीजिएगा। तो जनरल जैकब्स ने जनरल नियाजी को सरेंडर के लिए तैयार कर लिया और उनको ये भय दिखाया गया था कि यदि आपने अभी अगर आपने सरेंडर किया तो मैं ये गारंटी लेता हूं कि आपके आर्मी कैंटोनमेंट में जो आपकी फैमिलीज रहती हैं, आपके जो तिरानवे हज़ार जवान हैं, उनके बहुत सारे परिवार भी रहते थे, क्योंकि वो पूरा कैंटोनमेंट था ढाका में। तो उन्होंने कहा जी आज की तारीख में आपकी आर्मी ऑफिसर्स की जो वाइफ्स हैं और उनके बच्चों की जान खतरे में है, क्योंकि मुक्ति वाहिनी बहुत ज़्यादा क्रोध में है और अगर उन्होंने कब्जा किया तो फिर वो उनकी सुरक्षा हम नहीं कर पाएंगे। हाँ, यदि आप सरेंडर करते हैं तो मैं ये गारंटी लेता हूं, Indian Army इस बात की गारंटी लेती है कि पाकिस्तानी आर्मी के एक भी सोल्जर और उनकी फैमिलीज को कोई हाथ नहीं लगाएगा। तब तो इस तरीके से जनरल नियाजी जो हैं वो सरेंडर के लिए तैयार हुए थे।
जनरल सैम मानेकशा वो दिल्ली में बैठ के सारा कुछ मॉनिटर कर रहे थे, जनरल जैकब्स ढाका में थे, और ये ईस्टर्न कमांड के जीओसी थे general Jagjit Singh Arora. Eastern command का हेडक्वार्टर जो था वो था फोर्ट विलियम्स में, कोलकाता में। फोर्ट विलियम्स उस वक्त कैलकाटा हुआ करता था। तो जब सरेंडर फाइनल हो गया, अच्छा उसके बाद ये तय हुआ कि सरेंडर कहाँ होगा, तो Indian Army ने डिसाइड किया कि नहीं, हम सरेंडर जीएचक्यू में नहीं होगा या आर्मी हेडक्वार्टर्स में नहीं होगा, सरेंडर होगा रेस कोर्स में। और उस रेस कोर्स का नाम था रमना रेस कोर्स। रेस कोर्स आपको में कितना बड़ा विशाल मैदान होता है और उसमें हजारों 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 की संख्या में मुक्ति वाहिनी के लोग, बांग्लादेशी योद्धा पहुंचे हुए थे, Indian Army थी। तो जब सरेंडर का फाइनल हो गया प्रोग्राम, तो जनरल सैम मानेकशा ने जनरल अरोड़ा, जो कि उस वक्त कोलकाता में थे, उनको बोला कि, उनको जग्गी बोलते थे, जग्गी तुरंत ढाका पहुंचो और वहां सरेंडर कराओ, Niazi will surrender in front of you. बोला ओके सर। तो उन्होंने कहा वेयर इज योर वाइफ? बोला सर वो तो दिल्ली में है। उनकी वाइफ का नाम था, था श्रीमती भगवंत कौर, जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा जी की वाइफ जो थी उनका नाम था। तो सैम मानेकशा ने पूछा कि आपकी वाइफ कहाँ है? बोला सर वो तो दिल्ली में है, मैं कोलकाता में हूँ। बोले ओके, मैं उनको उनके वहाँ पहुँचने का इंतज़ाम कर रहा हूँ। एंड Indian Army ने एक स्पेशल प्लेन से मिसेस अरोड़ा को दिल्ली से ढाका भेजा, उधर से जनरल अरोड़ा कलकत्ता से ढाका आए। वहां पे आर्मी ऑफिसर्स ने दोनों हस्बैंड वाइफ को रिसीव किया। वहां से एक आर्मी जीप में बैठ के Mrs Arora and mister general Arora दोनों रमना रेस कोर्स पहुंचे। वहां पे एक सेरेमनी अरेंज की गई थी। वहां पे मिसेस अरोड़ा जो है, वहां पे जो शामियाना तंबू लगा था उसमें जाके बैठ गई सोफे पे। जनरल अरोड़ा को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, जिस और गार्ड ऑफ ऑनर मतलब तोपों की सलामी, 21 तोपों की सलामी। और वो guard of honour Indian army और पाकिस्तान आर्मी के जवानों ने दिया था। उसके बाद सरेंडर सेरेमनी हुई और वो बहुत मशहूर फोटो जो आप सबने भी देखा होगा, जिसमें नियाज़ी जो है वो झुके हुए कंधों के साथ Indian Army के सामने सरेंडर पेपर पे साइन कर रहे हैं। जब सरेंडर पेपर पे साइन हो गए तो नियाज़ी ने अपना रिवॉल्वर निकाल के टेबल पे रख दिया और Indian Army ने वो जब रिवॉल्वर निकाल के रखना और वो सिग्नेचर, सॉरी, वो था फॉर्मल सरेंडर। उसके बाद वहाँ पे मुक्ति वाहिनी के जो सैनिक थे और जो आम जनता थी बांग्लादेशी, और वो इसीलिए उस रेस कोर्स में ऑर्गेनाइज की गई थी सरेंडर करने वाली सेरेमनी, जिससे कि आम बांग्लादेशी उसमें पार्टिसिपेट कर सके। और वहाँ लाखों की संख्या में बांग्लादेशी इकट्ठे हो गए थे और वो एकदम टूट पड़ना चाहते थे जनरल नियाज़ी के ऊपर, और Indian Army को बड़ी मशक्कत करनी पड़ी थी जनरल नियाज़ी को बचाने में। वहाँ से मिसेस अरोड़ा, सरदारनी भगवंत कौर जी और जनरल अरोड़ा अगेन एक आर्मी की जीप में बैठ के they came to the army headquarter cantonment में ढाका में था। वहाँ पे Indian Army की कुछ लेडीज और पाकिस्तान आर्मी की कुछ लेडीज, वहाँ पे वो उन्होंने मिसेस अरोड़ा का स्वागत किया। फिर वहाँ से उन्होंने बातचीत की और मिसेस अरोड़ा ने फिर उनको उनका वेलफेयर पूछा और उसने बोला कि आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, अब आपकी सुरक्षा, आपका वेलफेयर, आपका, आपकी इज्जत, मान सम्मान, ये भारत की, हमारी Indian Army की, भारत सरकार की जिम्मेवारी है और मैं हूँ आपके साथ खड़ी हुई। लेडीज़ को, बच्चों को किसी प्रकार से भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद वो वहाँ पे बांग्लादेशी महिलाओं से मिली और एक तरफ पैरेलल Indian Army के प्रोग्राम चल रहे थे जिसमें जनरल अरोड़ा शिरकत कर रहे थे, पर लेडीज़ के जितने प्रोग्राम्स चल रहे थे उसमें मिसेस अरोड़ा जो है वो पार्टिसिपेट कर रही थी और Indian Army का नेतृत्व कर रही थी, Indian Army. अब क्या है कि साहब, अब प्रश्न उठता है कि ऐसी इंपॉर्टेंट सेरेमनी में और युद्ध भूमि में एक जनरल की वाइफ क्या कर रही थी? तो साहब ये आर्मी का प्रोटोकॉल है। आर्मी का बड़ा अफसर जब भी सरकारी दौरे पे, अपने आर्मी के दौरे पे, जब भी किसी कैंटोनमेंट को, जब भी किसी रेजिमेंट को, किसी कमांड को जब विजिट करने जाता है तो उनकी पत्नी उनके साथ जाती है। आर्मी में आर्मी ऑफिसर्स, आर्मी की वाइफ्स की एक संस्था चलती है जिसका नाम है AWWA, A W W A, army wives welfare association.
और आर्मी वाइफ्स वेलफेयर एसोसिएशन की चेयरपर्सन उस रेजिमेंट की या उस ब्रिगेड की या या उस डिवीजन की या उस कोर की जो कमांडर होता है उनकी पत्नी होती है। She is the chairperson of AWWA of that area. अब AWWA का काम क्या है? आर्मी वाइफ्स वेलफेयर एसोसिएशन, जैसे कि नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि आर्मी की वाइफ्स की वेलफेयर के लिए एक एसोसिएशन बनाई गई है जिसे AWWA कहते हैं, और ये हिंदुस्तान के हर रेजिमेंट में, हर कैंटोनमेंट में है। AWWA करती क्या है साहब? सबसे पहले तो आर्मी वाइफ्स का मनोबल ऊंचा रखती है। जो सबसे बड़े अफसर होते हैं उनकी पत्नी अपने मातहत ऑफिसर्स के, अपने पति पति के मातहत ऑफिसर्स की पत्नियों और सोल्जर्स की पत्नियों के साथ मिलती जुलती हैं, उनकी वेलफेयर का ध्यान रखती हैं। उनका पति तो बॉर्डर पे लड़ रहा है या अपनी ड्यूटी कर रहा है तो सारा अच्छा, आर्मी में क्या होता है कि वाइफ जो होती हैं कई बार कैंटोनमेंट्स में साथ में रहती हैं ना बहुत सारी फैमिलीज, और बहुत सारी फैमिलीज जो हैं घर पे गांव में होती हैं। तो जो कैंटोनमेंट में फैमिलीज होती हैं वो क्या करेंगी भाई? जो गांव में जो फैमिली है वो तो अपने भरे पूरे परिवार के साथ है, सास ससुर के साथ है, उसके तो खेत में जाना है ना। जो कैंटोनमेंट में जो आर्मी वाइफ है वो क्या करेगी सारा दिन घर में? तो उनको बिजी रखने के लिए, उनका स्किल डेवलपमेंट के लिए, उनकी पढ़ाई लिखाई के लिए, और उनको एंटरप्रेन्योरशिप करने के लिए, उनको अलग अलग चीज़ों में उनकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए AWWA जो है प्रोग्राम्स चलाती है। AWWA जो है अपने सेल्फ हेल्प ग्रुप्स चलाती है। AWWA बहुत सारी चीज़ों का प्रोडक्शन करती है, और AWWA सैनिक पत्नियों का मनोबल ऊंचा रखने का काम करती है। ऐसे में जो कमांडर की वाइफ होती है उसका एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो जब कमांडर अपने सैनिकों के साथ मिलकर काम कर रहा होता है, उनके साथ प्लानिंग बना रहा होता है, जब कमांडर अपने सैनिकों का मनोबल ऊपर रखने के लिए, ऊंचा रखने के लिए उनके साथ मिलजुल रहा होता है, तो आर्मी उनकी जो वाइफ होती है वो सैनिक महिलाओं का मनोबल ऊंचा रखने के लिए, क्यों? क्योंकि साहब जब सोल्जर बॉर्डर पर लड़ने जाता है ना, तो जो पत्नी होती है ना वो तिलक लगा के अपने पति को मौत के मुंह में जा भेजती है। ऐसे में अगर पत्नी का मनोबल अगर गिर गया तो पति लड़ पाएगा क्या? पत्नी अपना पति बॉर्डर पे भेजती है, ऐसे में अगर पत्नी का मनोबल ऊंचा रहेगा तभी सेना लड़ पाएगी। यदि परिवार का मनोबल ऊंचा है तभी सेना लड़ पाएगी। और उस परिवार के मनोबल को ऊंचा रखने का काम कमांडर की पत्नी करती हैं। इसलिए कमांडर, ये Indian Army का प्रोटोकॉल है कि कमांडर जब भी अपनी सैनिक विजिट पे जाता है उसकी पत्नी उसके साथ जाती है। जैसे कि मैंने आपको स्टोरी सुनाई कि 1971 के वॉर में जब 93,000 पाकिस्तानी सोल्जर्स Indian Army के सामने सरेंडर कर रहे थे, तो जनरल अरोड़ा की पत्नी को स्पेशली दिल्ली से एयरलिफ्ट करके ढाका लाया गया था। तो अब I think उन देशद्रोही पत्रकारों को इस सवाल का जवाब मिल गया होगा कि जनरल विपिन रावत की पत्नी उस हेलीकॉप्टर में क्या कर रही थी और वो जनरल रावत के साथ वेलिंगटन के उस कार्यक्रम में क्यों जा रही थी। और बहुत सारे आम पब्लिक के मन में भी ये सवाल रहे होंगे कि सरकारी हेलीकॉप्टर में उनकी पत्नी क्या कर रही थी। तो मुझे I am sure कि मेरे इस वीडियो से आप लोगों को बहुत सारी इंसाइट मिली होगी, बहुत सारे सवालों के जवाब बहुत से लोगों को मिले होंगे। हम ऐसे ही वीडियोस आगे भी बनाते रहेंगे और मेरे चैनल को आप लोगों ने जो प्यार दिया है उससे मैं अभिभूत हूँ। इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको बेल आइकन दबा के शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ। आपका प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। कल फिर से किसी नए एपिसोड, किसी नए टॉपिक के पे फिर से मिलते हैं। Thank you very much.